रभाव देखिएगा दर्शन हुआ मतद जानकी जी को अब एक बार का समय निकल गया दूसरी बार मतद जानकी जी फिर शिव जी की अरादना करने के लिए बेटी और दो हाथ में जल था स्त्रावन का महीना ज्यात नहीं दे पाया और मा जल को समर्पित करतर शंकर भगवान को उठातर विसर्जन के लिए कर जाने लगी पर वो शिवलिव जो पार्टियू बना हुआ था वो माता से लिए ताल में जे जगा पर सीतेश्वर महाते हुए उस गाउं का नाम सीता बनी कभी मोका लगे और आप लोग नेनी ताल जा रहे हैं गोमने के लिए तो एक बार मन करना कि मैं सीता बनी जाओं और सीता बनी पैसे तो वहाँ पर जाने की पर्मिशन नहीं होती क्योंकि मां बन छेतर में शेर चीते ज़्यादा रहते हैं तो दिन दिन में अगर कई काड़ महा देव विराज़ पर वो शिवलिंग हिला नहीं वो शिवलिन उठाने लव कुष्ण ने कहा मां आप से संकर जी नहीं उठरा है है आप इने तो मिट्टी का शिवलिंग बनाया है पार्थी शिवलिंग कि निर्मान आपने करें और आपसे नहीं उट रहे हैं मा लाव हम उठाते हैं लब ने शंकर भगवान को उठाने का पूरा प्रयास कर जो रामजी से युद्ध कर लेते हैं घो लचमन जी कर कहा मां यह आपके पुत्र शिवीलिंग को नहीं हिला सकते मां ये शिवीलिंग में भी नहीं हिला सकता क्योंकि श्रावन महिने में आपने जो कावड का जल समर्पित करा है यह जल एक ऐसा जल है कि हमारे जीवने के कई लक्ष को एक दड़ी पक्का और निश्यत कर देता है और अटल कर देता यह हिल नहीं सकता एक बहन ने पूछा कि गुरु जी मान लो कि हमारा मन करें और हम कावड का जल चड़ाएं हमारे मंदिर में हमारे पास में जो मंदिर है उसमें हमें कावड का जल चड़ाना है तो क्या हम जल आसपास में से ले सकते क्यो ना लेंगे यह उसकी उदारता है जो आपके मन में भाव प्रगट हुआ यह उसकी उदारता है दो बच्चे उसके पिता नहीं है मर चुके है टाप माता का नाम है ओम और राधे है यूपी जिला बांदा से आए कहा है आठे लई है गुरुदी मेरी तवेट ठीक नहीं रहती थी मेरे बच्चों ने टीवी के सामने बेट कर कथा सुनकर बाबा का जल और बेलपत्र लाकर देना चलू करा सारे डॉक्तरों से इलाज करवा लिया था आराम नहीं मिला पती नहीं इतना धन भी नहीं कि हम बहुत बड़े बड़े डॉक्तरों को दिखा सकते पर मेरे भोले नातने मेरी जो बड़ी बिमारी थी उसको हर लिया गुरुजी मेरे बच्चों ने टीवी के सामने बेट कर कहा था जिस दिन हमारी मा अच्छी हो जाएगी ना क्योंकि पापा तो है नहीं मा अच्छी हो जाएगी ना जहां भी कथा हो रही होगी जिस दिन ठीक हो जाएगी उसके ही आठ दिन में हम जहां कत्था हो रही होगी वहां पहुच जाएंगे गुर्देव इतना धन तो नहीं था क्योंकि डॉक्टर को दिखाने का भी पैसा नहीं था बाबा ने मिर को जो बड़ी बिमारी थी ठीक कर दिया गुर्देव बच्चों के भाग्ये से मेरे महदेवने मुझे अच्छा रखा मेरे बच्चों ने जो भी उनके पास में उनके पापा ने पहले जो पैसा दिया होगा गुल्लक में अढला होगा वो गुल्लक का फोड़ कर हम तीनों यहां कत्था सुनने के लिए आएं है जिसका किराया है शिवतत्त एक वारा थिला तो बहन को बहुत बहुत सादु बाता है आप उसके भावों में आए हो यह गुल्लक आपके बच्चों ने फोड़ी है वो जो गुल्लक खोड़ कर देगा ना उसके आगे कोई गुल्लक नहीं लगताएगी इतना विश्वास मा है शिवतत वह इसको yes not at it जियंगि कई लोग कतें सिवार वाले महराजजी ने साथ काम विकार करके रखा है कही लोग कहतें एक बेल पत्री चड़वा देते हैं मून का दाना चड़वा देते हैं चावल चड़वा देते हैं बेल पत्री चड़वा देते हैं जल चड़वा देते हैं दतूरा चड़वा देते हैं ए भाई अगर कोई पेसे की चीट चड़वाते हैं न तो ये साधरन से जिनके ये पत्राई है। जिनके पत्र चड़ाने के लिए भी नहीं है। वो क्या चड़ा पाते हैं। बहुत मेसे जाते हैं, आड़े तेड़े आते हैं, फोन करते हैं लोग कि क्या चड़वार है क्या है पर इतना विश्वास जरूर करता हूँ मेरे महादेव पर भरोसा करकर कहूंगा आपने एक बिलपत्री एक दुरुबा एक चावल का दाना या एक मूं भी चड़ाई या एक यहूं का दाना भी चड़ाया है न उसके खाते में लिखा गया है वो धन से नहीं तुमारे भाव से प्रगट हो जागा है भाव से पास में करोडों की संपदा होगी वो तो बहुत चड़ा देंगे साथ पर जिनके पास नहीं है आने तक का किराया नहीं है और गुल्लक खोड़कर जो पिता मर गए तो उसका विश्वास लेकर आया है भरोसा लेकर आया है तो विश्वास पाबा कैसे तोड़ दे जी वो भरोसा कैसे तोड़ दे तो आपरेशन हुआ उसका आपका कैंसर सही हुआ उस पत्र को जरा पढ़ेंगे तो नीचे एक लाइन उस पत्र में लिखी मेरी बच्चे पूछती है कि मा बड़े बड़े डॉक्टर में कह दिया कि मैं मर जाओंगी और आप संकर जी पे चड़ा हुआ पानी मेरी आँख में लगाती हो तो क्या मैं बच जाओंगी वो बच्ची कहती है छोती सी तीन साल की मंदिर में मा के गले लगकर कहती है डाप्टर करें तू मर जाएगी यह बच्ची जिन जिन्दा नहीं देगी और तू कहती है कि पानी लगाने से मैं जी जाओंगी मा क्या महादेव सुनते हैं उस पत्र को अगर पढ़ोगे तो आपकी आँख में से आशु बह जाएगा मा अपनी बेटी से करती है स्यू महापुराण में सुना है सारी समस्या का हल एक लोटा जल है बचा लेगा क्यों नहीं आ रहे भाई हम उसके भरोसे ही तो जी रहे हम उसके सारे ही तो जी रहे हमारे पास है क्या हम किसको पुकार सकते हैं हम किसको बोल सकते हैं हम किसको कहेंगे कि हमको यह तकलीफ है अगर हम अपनी तकलीफ को दुनिया को बता भी देंगे तो कौन ठीक कर देगा अंत समय प्रभु आना पड़ेगा पुर्वच्चन दिया दो निवाना पड़ेगा अंत समय वो आ जाता है मा तू कहती है बच जाएंगे वो कहता है मर जाएंगे वो है बेटी कहती है मुझे दिखता नहीं है एक आँख से मा आज उस बच्ची को बेल पत्र देकर जो खुशी हमको मिली होगी वो दुनिया की सारी दिवाली आ फिकी है उसके आगे सारी दिवालिया फिकी है गाली दे अब शब्द का है पर वो ठीक हो गई ना बहुत है जल मिल गयाना शिव को संकर ने स्विकार कर लिया ना ठीक है उसकी स्विकरती है हम स्विकार कर दिये अगर पापा ने दिये हुए दन से ये गुल्लक फोड़कर अपनी मा को ठीक करकर अगर यहां तक लेकर आएं तो बाबा भी स्विकार कर लेता है उसको मालूम है इसकी खुलक छोटी है पर मेरी खुलक छोटी नहीं मैं जब दूँगा तो छप पर भाण कर दे दूँगा यह उसको मालूम है यह उसके ज्यान में देता है भाई जमीन पे पड़े हुए पत्थर को भी तरास करीदा बना देता है मेरा मादेव केवल आपका प्रेम और शिव के प्रतिसमर पड़ शिव हे लोग करते हैं तुमने महादेव को देखा है हमने का हमें देखने की जरुवती नहीं केवल उसकी एक कृपा सामने दिख जाती है हम समझ जाते हैं कि वह आकर चला गया और देकर चला गया क्या देखें लच्मन जी से पूछा गया तुमने जानकी जी का चेहरा देखा है ये ये स्रंगार देखें लच्मन जी करते हैं मैंने मा के चरंड देखें है तो पायल बता सकता हूँ कि मेरी मा की है हमसे कोई कहे तुमने संकर को देखा है तुमने महादेव को देखा है हम केवल इतना कह सकते हैं पत्रों में लिखा हुआ एक एक जवाब मेरे महादेव का है तो हमने देखा नहीं पर पत्र कहते हैं कि वो है क्या देगा कितना देगा मालूम नहीं है अंगारा जो होता है ना लकड़ी का तुकड़ा जो जल जाता है अंगारा जो होता है उससे कोई दोस्ती कर ले उससे कोई पैचान कर ले उसको माता मान ले